प, क, ट, म, त, ये वो अक्षर हैं जिन पर अक्सर कई लोग अटकते हैं। आज हम इन ब्लॉकेज को लेकर बात करेंगे कि आखिर ये ब्लॉकेज होते क्यों हैं, कैसे इसे सही किया जा सकता है, ब्लॉकेज की वजह क्या है। ब्लॉकेज यानी कि आप जब बोलते हैं ऐसे अक्षरों को तो अचानक से आप अटक जाते हैं, आपका मुंह बंद हो जाता है, आपके होंठ चिपक जाते हैं और आपको एकदम से सांस लेने में दिक्कत होने लगती है। इसको बोलते हैं स्टैमरिंग से पहले होने वाली ब्लॉकेज। स्टैमरिंग को लेकर कई बार हमने बात की है, लेकिन ब्लॉकेज वो समस्या है जिससे आप इन सभी चीज़ों को दूर कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आज हम इसी ब्लॉकेज को लेकर बात करेंगे। सबसे पहले सवाल ये होता है कि आखिर ब्लॉकेज होता क्या है, क्यों होता है और इन्हीं अक्षरों पर क्यों होता है। ये वो अक्षर हैं जो हमारे होठों से या फिर हमारे जीभ के इस्तेमाल से बोले जाते हैं या फिर गले के एक पर्टिकुलर हिस्से से बोले जाते हैं। जैसे प की अगर हम बात करें तो प के वक्त आपने देखा होगा कि हमारे किस तरह का तनाव हमारी बॉडी में आ जाता है, या फिर प म दोनों में इस तरह से दिक्कत होती है, या फिर ट में हमारी जीभ अचानक से ब्लॉक हो जाती है, इसका तनाव आप देखें यहां पर आने लगता है और ये आपके ब्लॉकेज की असली वजह है। चूंकि हकलाना आप बीमारी समझते हैं, ये भी एक बहुत बड़ा कारण है, तो ये कोई बीमारी नहीं है, ये एक तरह की छोटी समस्या है जिसको दूर किया जा सकता है। बीमारी के लिए आपको दवाइयों की ज़रूरत पड़ती है, तो इसके लिए आपको इन छोटे जो ब्लॉकेज हैं इनके लिए आपको दवाइयों की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है और अपने आप को शांत रखना है। होता यह है कि एक के बाद एक चीज़ गड़बड़ होने लगती है। जैसे मान लीजिए हमने एक बार कोई गड़बड़ की, अब हम बार-बार उसको ही सोचते रहें कि अरे मुझसे गड़बड़ हो गई, मुझसे सही नहीं बोला गया, तो आगे और ज़्यादा गड़बड़ होंगी। तो दिमाग में ये जो एंजाइटी हो जाती है, जिसकी वजह से उस एंजाइटी की वजह से बार-बार इस तरह की दिक्कतें होने लगती हैं और एंजाइटी की वजह से हमारी सांस अटकने लगती है और वो टेंशन हमारे होठों पर और गर्दन पर और मसल्स पर आने लगती है, जिसकी वजह से हम उस शब्द के उच्चारण में अचानक अटक जाते हैं और वो टेंशन हमारे चेहरे पर इस तरह से नजर आने लगती है। तो इसको एक तो बीमारी नहीं समझना। ऐसे में होता क्या है कि जब हमने दिमाग से सोच लिया तो हम उसको एक प्रेशर के साथ बोलने की कोशिश करते हैं और जब हम प्रेशर लगाने लगते हैं, अ, सांस से हम थ्रो का एक प्रेशर लगाने लगते हैं और उस शब्द को बोलने के लिए पूरा जोर लगाते हैं, तो हमारे मसल्स पर उसका प्रेशर आता है और वही हमको नजर आता है। जैसे जबकि हमको इसको फ्लो में बोलना है, प्रेशर नहीं लाना, और प्रेशर की वजह से एंग्जाइटी होती है और उसी की वजह से फिर दिक्कतें आगे आनी शुरू हो जाती हैं। जैसे एक उदाहरण मैं आपको देता हूं, प्रेशर की वजह से क्या दिक्कतें होती हैं। मान लीजिए एक पाइप है, उस पाइप में पानी भरा हुआ है और उस पानी के पाइप को आप इधर से फूंक मारकर पानी को बाहर निकालना चाहें, अगर उधर का मुंह खुला हुआ है तो वो आराम से निकल जाएगा, लेकिन अगर आप दूसरे सिरे को बंद कर दें और फिर इधर से प्रेशर मारें तो वही कंडीशन होती है जैसी आपके ब्लॉकेज में होती है। आपकी पूरा इधर से आप जोर लगाते हैं, लेकिन उधर चूंकि बंद है, वो आपने उसको ब्लॉक कर दिया पाइप को, इस वजह से वो ब्लॉकेज आपकी टेंशन को यहाँ पर लेकर आता है। यही हमारे बोलने में है। ये ब्लॉकेज इस वजह से होता है क्योंकि हमने होठों को बंद कर लिया और नीचे से हवा का थ्रो आ रहा है, लेकिन हमने उसको होठों को बंद करके और उस थ्रो को रोक दिया। इसी वजह से ये ब्लॉकेज होता है और फिर स्टैमरिंग होती है। अब समस्या ये है कि इसे दूर कैसे किया जाए, तो कुछ प्रैक्टिसेस मैं आज आपको बता रहा हूं। सबसे पहली जो प्रैक्टिस है वो रिलैक्स करने की है, एंजाइटी दूर करने की है। आप सबसे पहले तो वो अक्षर जिस पर आप अटकते हैं, मान लीजिए आप प पर अटकते हैं, तो आप ये जो प्रैक्टिस आपकी है इसको दूर करने के लिए आपको जो करना है वो ये है प प प प प। आपको होठों को भींच कर नहीं रखना, होठों को खोलकर तुरंत उसको बोल देना है। अगर आपको शुरुआत में दिक्कत आ रही है होठों को बंद रखने में, आपको लगता है कि होठ बंद करते ही अचानक से आप एंग्जाइटी और उसकी वजह से आप तनाव में आ जाते हैं, तो हल्का सा होठ को खुला रख के बोले पा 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 पा। हो सकता है वो पा की जगह फ निकले, लेकिन आपको बोलते रहना है पा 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 पा। दूसरा मान लीजिए टा पे आपको समस्या होती है तो उसके लिए बोले टा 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 टा। इसके लिए आपको हवा का जो फ्लो है वो बिल्कुल नॉर्मल रखना है, आपको तनाव नहीं लाना, बंद नहीं करने होठों को, फ्लो के साथ पा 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 हल्के हल्के से बोलें तो आपका ये एंजाइटी दूर होगी। अगर आपको लग रहा है कि अभी भी ये समस्या इस तरह से नहीं सॉल्व हो पा रही है तो एक सांस लें हल्की सी, आ, आ, आ। जब आप छोड़ रहे हैं सांस लें, और जब आप छोड़ रहे हैं इनहेल करने के बाद जब आप एक्सहेल कर रहे हैं तब उस शब्द का उच्चारण करते हैं उस फ्लो के साथ। दूसरी प्रैक्टिस आपको ये करनी है कि आपको बारह खड़ी बोलनी है। हालांकि आजकल स्कूलों में बारह खड़ी नहीं पढ़ाई जाती, उसको लेकर मैंने पहले भी वीडियो बनाया है। बारह खड़ी होती है क का की की कु कु के कई को कौ कंग का। ये हमारे जितने भी व्यंजन होते हैं हिंदी के, उन सभी के लिए ये बारह खड़ी होती है। ख खा खी खी जितनी भी मात्राएं होती हैं उन सभी को इन व्यंजनों के साथ जोड़कर बारह खड़ी तैयार होती है। और ये चाहे आप किसी भी रीजन के रहने वाले हो, आप चाहे मराठी बोलते हैं, आप चाहे गुजराती बोलते हैं, आप चाहे बंगाली बोलते हैं, उन सभी में अगर आपको किसी भी तरह की कोई ब्लॉकेज की समस्या है बोलते वक्त तो उसको दूर किया जा सकता है इस बारह खड़ी से। इस बारह खड़ी को लेकर जो प्रैक्टिसेस हैं वो आपको करनी है। चूँकि आपको ये समझ में आएगा कि मात्राओं के उच्चारण को लेकर अगर आपको कोई ब्लॉकेज है तो भी आप उसे दूर कर सकते हैं। तो बारह खड़ी की आप प्रैक्टिस करें। तीसरा, एक नोटबुक लें, एक कागज़ लें और उसमें उन शब्दों को लिखें जिनमें आपको अक्सर ब्लॉकेज की समस्या होती है। सारे आपने एक बार पूरे वो शब्द लिख लिए और फिर उस शब्द के बाद, उनको लिखने के बाद आप उसमें से उन शब्दों को, उन अक्षरों को छांटें, उन अक्षर वाले शब्दों को छांटें जिनमें सबसे ज़्यादा वो आपने लिखे हैं। मान लीजिए आपने दस लिखे हैं, उन दस में से आठ ऐसे शब्द हैं जिनमें ट शब्द आता है और जिस पर आप अटकते हैं। उससे आपको ये पहचान करनी है कि असल में आपका जो ब्लॉकेज होता है किस अक्षर पर होता है, उसको पहचानने के लिए आपको ये करना है। फिर उसके बाद आपको बारह खड़ी में से उस लाइन की प्रैक्टिस करनी है। मान लीजिए आप ट पर अटकते हैं, आपने देखा पूरी लिस्ट बनाई, उन सारे जो शब्द थे उनमें ट अक्षर जिस शब्द में आता है उसमें आपको अक्सर ब्लॉकेज की समस्या होती है, तो आपको ट की प्रैक्टिस करनी है। वो करनी है ट टा टी टी टू टू टे टाई टो टौ टंका। मान लीजिए आप प पर अटकते हैं, प पा पी पी पू पू पे पाई पो पौ पं पा, तो आपको उस अक्षर को पहचानना है और बारह खड़ी से उसकी प्रैक्टिस करनी है। आप समस्या से जूझ तो रहे हैं, लेकिन जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं तो उसके बाद आप इस प्रैक्टिस को लोगों के बीच में किस तरह से आजमाएं, क्योंकि लोगों के बीच में जाने पर आपको इस समस्या अगर मान लीजिए बढ़ जाती है, तो ऐसे में आपको सीधा लोगों के सामने इस प्रैक्टिस को नहीं करना है। इसके लिए अलग-अलग स्टेजेस हैं। आप सबसे पहले इस प्रैक्टिस को कर सकते हैं खुद शीशे के सामने। सेकंड स्टेज में आप अपने इस डर को दूर करने के लिए अपने घर के लोगों, अपने परिवार के लोगों के सामने प्रैक्टिस करें। तीसरा, इसके बाद अगली स्टेज में आप थोड़े से और वाइड भीड़ में जाएं और ज़्यादा लोगों के पास जाएं, और वो हैं आपके दोस्त या फिर आपके रिश्तेदार। फिर इसके बाद लास्ट जो स्टेज रहेगी इसकी वो रहेगी अपरिचित लोग, जिनके सामने आपको अक्सर ऐसा लगता था कि ये समस्या हो जाती है। तो ऐसे में आप धीरे-धीरे चूंकि स्टेजेस को पार करते जा रहे हैं तो आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा, कॉन्फिडेंस डेवलप होगा, और लास्ट में जब आप अनजान लोगों के सामने जाएंगे तो आपकी ये जो ब्लॉकेज की समस्या है ये दूर होगी। और पांचवा, ये आपको दिमाग में सोचना है कि हो सकता है आप में किसी तरह का कुछ छोटा सा इशू हो, लेकिन इस दुनिया में कोई भी परफेक्ट नहीं है।
जिसको आप परफेक्ट मानते हैं उसमें भी कोई ना कोई कमी है। मैं पहले भी कई वीडियोस में बता चुका हूं, ऐसे कई लोग हैं, आइंस्टीन की बात करें या फिर हम बॉलीवुड स्टार ऋतिक रोशन की बात करें, ये सभी इसी तरह के ब्लॉकेज और स्टैमरिंग के शिकार बचपन में हुआ करते थे, लेकिन सभी ने अपने कॉन्फिडेंस को बूस्ट करके इस तरह से अपनी कमी को दूर किया कि आज उनको उस वजह से कोई नहीं पहचानता। तो ऐसे में कोई भी व्यक्ति जो अपने आप में एक मुकाम हासिल कर चुका है उसमें भी कोई कमी है, तो आप इसे अपनी एक छोटी सी कमी समझकर इसे सुधारने की कोशिश करें, इसे दिमाग पर हावी ना होने दें और ये ना सोचें कि ये कभी भी आपसे दूर नहीं होगा। क्योंकि अगर जो नाम मैंने आपको पहले बताए, दो नाम, उन हस्तियों ने अगर ऐसा सोचा होता तो आप उनकी काबिलियत की वजह से आज उनको नहीं पहचान पाते। ऋतिक रोशन को आप उनकी एक्टिंग की वजह से नहीं पहचानते, आइंस्टीन को उनके वैज्ञानिक होने की वजह से नहीं पहचानते। अगर उन्होंने अपनी इस कमी को अपने दिमाग पर हावी रखा होता तो आज ना तो वो स्टार होते और ना ही वैज्ञानिक होते। छोटी कमी है जिसको आप परिपूर्ण मानते हैं उसमें भी कोई कमी हो सकती है। आप इस कमी को स्वीकारें और इसे दूर करने की लगातार कोशिश करते रहें तो मुझे लगता है कि समस्या से आप परमानेंट हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे ज़रूर बताएं। पसंद आया है लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और उसके बाद जो आगे बेल आइकन है उसे ज़रूर हिट कर दें ताकि जब भी मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊं तो आप तक अपने आप नोटिफिकेशन से उसकी जानकारी पहुंच जाए। आप अगर थैंक्स बटन पर क्लिक करेंगे तो मुझे काफ़ी सपोर्ट मिलेगा। आप अगर ज्वाइन बटन पर क्लिक करते हैं तो एक ख़ास मेंबर बनते हैं और उन ख़ास मेंबर्स के लिए मैं वक्त वक्त पर कुछ टिप्स के वीडियोस बनाता हूं। आप मेरे सारे सोशल प्लेटफॉर्म से भी जुड़ सकते हैं। इन सभी के हैंडल इस वक्त भी आपको स्क्रीन पर नजर आ रहे हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी ये सारे कॉपी किए हुए हैं, सीधे आप उन पर क्लिक कर उस ग्रुप का हिस्सा बन सकते हैं जिन पे सारे वीडियो अवेलेबल हैं। आप इस वीडियो के बारे में या फिर आप और किस विषय पर वीडियो आगे मुझसे चाहते हैं उसको लेकर कमेंट में अपनी बात कह सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया। नमस्कार।